Subscribe कीजिए technical SHT channel को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले जानने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं हर्ष हाजिर हूं आप सभी के सामने एक बार फिर से new time and new technology के साथ।
ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है, इस वजह से इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, इस वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। आज की इस वीडियो में ये जानेंगे कि आपके Aadhar card से या फिर आपके कोई भी आईडी प्रूफ से कितनी सिम चल रही हैं, ये आप अपने घर बैठे या फिर कहीं पर भी अपने फ़ोन से पता कर सकते हैं। और साथ ही ये भी जानेंगे क्या आपके Aadhar card का या फिर कोई भी आईडी प्रूफ का कहीं गलत इस्तेमाल तो नहीं किया जा रहा है मोबाइल नंबर के जरिए। अगर किया जा रहा है तो हम उसको कैसे रोक सकते हैं, और आपने जो कभी नंबर खरीदा ही नहीं है वो आपको पता चल जाएगा ये आपका कभी नंबर रहा ही नहीं है, किसी और ने वो ले लिया है, किसी दुकानदार ने आपके आईडी प्रूफ से दूसरे को वो नंबर दे दिया था या फिर दे दिया है, तो उसको आप कैसे बंद कराएंगे, ये सारी जानकारी इसी वीडियो में जानेंगे। ये सभी जानकारी हम किसी थर्ड पार्टी के ज़रिए नहीं जानेंगे, बल्कि गवर्नमेंट की, भारत सरकार की एक खुद की वेबसाइट है जहां पर उन्होंने ये बताया है कि आप इसको कैसे पता कर सकते हैं। जो प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा उस नंबर को डिलीट करने का, जो आपका नंबर कभी रहा ही नहीं है या फिर कोई और इस टाइम पर यूज़ कर रहा है, अगर उसने ये स्टेप पहले कर लिया है तो वो आपके नंबर को बंद करा देगा। भाई आप खुद सोचो, दूसरा पर्सन आपका नंबर बंद करा देगा, इससे पहले आप उसका नंबर बंद करा दीजिए। तो चलिए सबकी मदद करते हैं। सबसे पहले आपको ब्राउज़र के सर्च बार में लिखना है TAFCOP और इसको सर्च करना है। TAFCOP की ऑफिशियली वेबसाइट आपके सामने खुलकर आ जाएगी। वेबसाइट असली और नकली चेक करने के लिए आपको यहाँ पर चेक करना होगा। भारत सरकार का यहाँ पे लोगो लगा है और टेलीकॉम इंडिया लिखा हुआ है। सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना होगा, उसके बाद रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर आपको ओटीपी डाल देना है, उसके बाद वैलिडेट पर क्लिक करना है। कुछ समय बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। जिस मोबाइल नंबर को आपने यहाँ पर रजिस्टर किया है और जो मोबाइल नंबर आपकी जो भी आईडी से रजिस्टर है, उस आईडी पर कितने मोबाइल नंबर रजिस्टर हैं वो आपके सामने यहाँ पर शो कर देंगे। आप लोग देख सकते हैं मेरे केस में मेरी आईडी से तीन नंबर यहाँ पर रजिस्टर हैं। यहाँ पर दो नंबर मैं यूज़ कर रहा हूँ, एक नंबर को मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ, और जो मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ वो मेरा नंबर भी नहीं है, यानी कि किसी दुकानदार ने, किसी भी शॉपकीपर ने मेरी उस आईडी से किसी दूसरे को सिम इशू कर दी है। भाई ये तो बहुत गलत बात है। और देखिए ये बात मुझे पता चल गई है गवर्नमेंट के ज़रिए। मैं धन्यवाद कहना चाहूँगा गवर्नमेंट को कि सरकार ने हम लोगों के लिए ऐसी सुविधा भी लॉन्च कर दी है।
सरकार ने तो अपना काम कर दिया, अब हमारा नंबर आता है एक्शन लेने का। आपका जो भी नंबर नहीं है उस पर आपको टिक कर देना है और यहाँ पर एक ऑप्शन होगा this is not for my number, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको रिपोर्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप रिपोर्ट पर क्लिक करेंगे उसके कुछ समय बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। आपको एक ट्रैक नंबर मिल जाएगा और ये आपको मैसेज में भी मिल जाएगा। आप यहाँ पर ओके पर क्लिक कर दीजिए और एक स्क्रीनशॉट भी ज़रूर ले लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन है ट्रैक नंबर डालने का, आपको यहाँ पर ट्रैक नंबर डालना है और ट्रैक पर क्लिक करना है, जिससे आप ये पता कर सकते हैं जो नंबर आपने बंद कराने की रिक्वेस्ट डाली हुई थी उसका स्टेटस क्या है। स्टेटस में अभी ये पेंडिंग दिखा रहा है, देखते हैं ये कितना समय लेता है इस नंबर को बंद कराने में। आपको अब यहाँ पर क्रॉस पर क्लिक कर देना है। ये तो हो गई मेरे Aadhar card पर कितने सिम चल रहे थे। अब ये देखते हैं कि घर में और भी जो लोग हैं, हमारे मम्मी पापा, उनकी आईडी पर कितनी सिम चल रही हैं। क्या जितनी हम चला रहे हैं केवल उतनी ही चल रही हैं या फिर कोई और भी चल रही है, जैसे कि हमारे केस में हो गया था। सेम प्रोसेस है, आपको अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर करना है, उस पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है, वैलिडेट पर क्लिक करना है। ओहो, ये क्या हो गया यार, मतलब इस वाली आईडी पर भी एक ऐसा नंबर रजिस्टर है जो हम यूज़ नहीं करते हैं और हमने कभी ख़रीदा भी नहीं है। यार ऐसा शॉपकीपर कैसे कर सकते हैं हम लोगों के साथ, कितना चीट करते हैं ये लोग। ये तो गवर्नमेंट ने ऐसी फैसिलिटी अब हम लोगों को दे दी है, ओपन कर दी है इसको सभी लोगों के लिए कि इसको चेक कर सकते हैं और बंद भी करा सकते हैं। तो चलिए इस नंबर को भी हम बंद कराते हैं। सेम प्रोसेस है, आपको उस नंबर पर टिक करना है, नॉट माई नंबर पर क्लिक करना है और उसके बाद रिपोर्ट पर क्लिक कर देना है। सेम प्रोसेस रहेगी, आपको एक ट्रैक नंबर दिया जाएगा, उसका आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है और स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको ट्रैक वाले ऑप्शन पर जाना है, वहाँ पर अपना ट्रैक नंबर डालना है और ट्रैक पर क्लिक करना है। इस पर भी अभी भी पेंडिंग दिखा रहा है क्योंकि ये अभी हम लोगों ने जस्ट किया हुआ है। आप भी इसको ज़रूर चेक करें और अगर कोई फर्जी नंबर चला रहा है आपकी आईडी से तो उसको जाकर आप बंद करें। TAFCOP टीम को मैं अपनी वीडियो के माध्यम से एक छोटा सा सजेशन देना चाहूँगा। इस पोर्टल में डायरेक्ट मोबाइल नंबर डाल के हम लोग चेक कर सकते हैं कि हमारी आईडी से कितने सिम चल रहे हैं। ये नहीं होना चाहिए, बल्कि इसमें ये होना चाहिए कि आप अपने Aadhar card नंबर को यहाँ पर डालें और उस Aadhar card से जो भी रजिस्टर मोबाइल नंबर हो उस पर ओटीपी जाए और उस पर हमें ये शो करे कि हमारे इस Aadhar card पर या फिर हमारे उस आईडी प्रूफ पर कितनी सिम चल रही हैं। और इसी के साथ साथ हमें ये भी वहाँ पर पता होना चाहिए कि किस कंपनी की सिम हम चला रहे हैं या फिर किस कंपनी की सिम इस Aadhar card से इशू की गई हैं और अभी तक कितनी सिम इशू की गई हैं और उनमें से कितनी बंद हो गई हैं, उन सभी के नंबर यहाँ पर होने चाहिए। उसमें पूरा डाटा दिखाना चाहिए कितनी Active है और कितनी डीएक्टिवेट है।
और जितने भी नंबर यहाँ पर इशू किए गए हों, चाहे वो डीएक्टिवेट हो चाहे एक्टिवेट हो, हमें यहाँ पर दिखाने चाहिए सभी नंबर कि कितने एक्टिवेट हैं कितने डीएक्टिवेट हैं, मतलब सभी पूरे डिजिट दिखाने चाहिए, एक्स लिखकर नहीं आना चाहिए बीच में। और नंबर कहाँ से एक्टिवेट किया गया है फर्स्ट टाइम पर और कब किया गया है, ये डेट भी लिखकर आनी चाहिए। मैं ये बात बहुत अच्छे से समझ सकता हूँ, इसको लाने में थोड़ा सा आपको समय लग जाएगा, लेकिन आप इस बात को ज़रूर समझें। अगर आप कोई भी फैसिलिटी हम सभी आम जनता को दे रहे हैं तो आप प्रॉपर दें, पूरा दें। फ़िलहाल आपने जो भी फैसिलिटी हम लोगों को दी हुई है उन सभी के लिए आपको तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, लेकिन आप इसको अपग्रेड ज़रूर करें, ये आपसे मेरी रिक्वेस्ट है। अब बात मैं अपने व्यूअर से कर रहा हूँ, मैं आप सभी लोगों से कहता हूँ इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे आपकी भी मदद हो और सभी लोगों की भी मदद हो। और इसी के साथ साथ ये वीडियो TAFCOP टीम तक भी ज़रूर पहुँचे, जिससे आप लोगों को और मदद मिले। क्या आप सभी लोगों को इस वीडियो से कुछ मदद मिली हो तो आप लोग इस वीडियो के कमेंट में ज़रूर बताएं और एक लाइक ज़रूर करें, और अच्छी ना लगी हो तो आप वीडियो को डिसलाइक भी ज़रूर कर दें, जिससे मैं ये समझ जाऊं कि आपको अच्छी लगी है या फिर ख़राब लगी है। ऐसी ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप हमारे चैनल को भी Subscribe कर लें, जिससे मैं वीडियो अपलोड करूं Notification सीधा आपके पास पहुंचे।
तो दोस्तों बस फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड के साथ इसको शेयर कर दीजिए। अगर आप लोगों का कोई भी सवाल या फिर कोई भी सुझाव हो तो कमेंट करना ना भूलिएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस और इंपॉर्टेंट वीडियोस, जी हाँ इंपॉर्टेंट वीडियोस समय समय पर लाता रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।
ऐसे ही इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को फॉलो कर लीजिएगा, जिससे सबसे पहले आपके पास Notification पहुंचे। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।